आज की इस वीडियो में हमारे पास ये देख लीजिए एक फ़ोन आया हुआ है Nokia C20 PULS, जो कि दोस्तों पूरी तरीके से डेड कंडीशन में हमारे पास आया हुआ है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग Nokia C20 PULS का Motherboard replace करने वाले हैं और साथ ही जानने वाले हैं दोस्तों इसका प्राइस क्या रहने वाला है और स्टेप बाय स्टेप आप इसे कैसे चेंज कर सकते हैं और कैसे आप मदरबोर्ड को बाय कर सकते हैं, सारा कुछ इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहिए दोस्तों, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है, काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो है। और वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। साथ में आपको बेल आइकन ज़रूर दबा देना है। हम ऐसी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड नई नई videos अपने चैनल पर रोज़ अपलोड करते रहते हैं, उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों एक यही फ़ोन नहीं है, कोई और फ़ोन है, कोई और प्रॉब्लम है तो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और आप हमें INSTAGRAM में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों फ़ोन को आपको डिसेंबल करना है और आपको पुराना मदरबोर्ड इस तरीके से आपको बाहर निकाल देना है। दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहिए, आपको वीडियो के एंड में आप कैसे आप मदरबोर्ड बाय कर सकते हैं और प्राइस क्या रहने वाला है वीडियो के एंड में आपको पता चल जाएगा और आप बाय कर सकते हैं मदरबोर्ड। तो ये हमने दोस्तों मदरबोर्ड बाहर निकाल दिया है, आप लोग देख सकते हैं। इसमें दोस्तों हल्का फुल्का वर्क किया हुआ है इस मदरबोर्ड में। जो पुराना मदरबोर्ड है, जो हमारा न्यू मदरबोर्ड है दोस्तों, पूरा फ्रेश एकदम ओरिजिनल मदरबोर्ड है, विथ कैमरा मदरबोर्ड है दोस्तों। काफ़ी जो मदरबोर्ड रहते हैं वो विदाउट कैमरा हमारे पास रहते हैं। आपने हमारी अगर पिछली वीडियो देखी होगी तो काफ़ी जो मदरबोर्ड रहते हैं हम चेंज करते हैं, उसमें कैमरा नहीं रहते हैं और काफ़ी मदरबोर्ड में कैमरा अवेलेबल रहते हैं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों हमने मदरबोर्ड फिक्स कर दिया है। आप काफ़ी आसानी से आप मदरबोर्ड चेंज कर सकते हैं दोस्तों। आपको सिंपली मदरबोर्ड बाहर निकाल देना है, कनेक्टर का ध्यान देना है आपको, और आप आसानी से दोस्तों मदरबोर्ड replace कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपसे मदरबोर्ड replace नहीं होता है तो आप हमें फ़ोन भी भेज सकते हैं। काफ़ी जो सब्सक्राइबर दोस्त हैं वो हमें फ़ोन भी भेज देते हैं और हम मदरबोर्ड replace करके हम फ़ोन वापस से हम भेज देते हैं। तो ये हमारा मदरबोर्ड भी फिक्स हो गया है दोस्तों, ये देख सकते हैं आप लोग। दोस्तों बैटरी कनेक्टर जो है वो आपको सबसे आखिरी में लगाना है और उसके, उससे पहले ही दोस्तों आपको सारे कनेक्टर लगाने हैं। उसके बाद लास्ट में जाके आपको बैटरी कनेक्टर लगाना है।
दोस्तों एक यही फ़ोन नहीं है, कोई और फ़ोन है, कोई और प्रॉब्लम है तो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, और या फिर आप हमें INSTAGRAM में भी मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों touch, display, motherboard, folder, mobile repairing से रिलेटेड दोस्तों कोई भी आपको पता करना हो या रेट के पता करना हो या बाय करना हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, और आप हमें INSTAGRAM में भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हमने मदरबोर्ड डाल दिया है, इसकी बैटरी पूरी डेड है जिस कारण ये दोस्तों ऑन नहीं हो पा रहा है। तो ये आप देख सकते हैं हमने इसमें चार्जर फिक्स कर दिया है तो ये ऑन हो गया है। अब बैटरी परसेंटेज देखते हैं, इसका ज़ीरो है, आप देख सकते हैं, तभी ये ऑन नहीं हो रहा। तो इसे थोड़ी देर दोस्तों चार्ज में आप लगे रहने दें और तभी ये ऑन होगा। तो हमने ऐसे ही ज़ीरो में ही ऑन कर दिया है, देखते हैं ये ऑन होता है कि नहीं होता। एक या दो परसेंट होने पर ही आपको ऑन करना है। तो ये हमारा पुराना मदरबोर्ड है दोस्तों, इसको भी हम चेक करेंगे, अगर ये बन जाएगा तो हम इसे भी रिपेयर करके कर देंगे। दोस्तों अब बात करते हैं आप मदरबोर्ड बाय कैसे कर सकते हैं। दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं या फिर आप हमें INSTAGRAM में डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, वहाँ से आपको हमारा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा या फिर आपको मैसेज कर देंगे तो आप वहाँ से बाय कर सकते हैं मदरबोर्ड को। किसी भी मदरबोर्ड को आप बाय कर सकते हैं दोस्तों। जो हमारे पास मदरबोर्ड अवेलेबल होगा हम उसे प्रोवाइड करा देंगे, और जो हमारे पास स्टॉक में नहीं होगा तो उसके लिए दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो और जो हमारे पास अवेलेबल होगा हम उसे तुरंत मदरबोर्ड को भेज देते हैं। दोस्तों इसमें बैटरी कम है तो जिस कारण ये ऑन नहीं हो रहा, तो अभी हम चार्ज करके इसे ऑन करेंगे। तो अब बात करते हैं दोस्तों मदरबोर्ड के प्राइस की। ये मदरबोर्ड आपको पड़ जाएगा Nokia C20 Plus का मदरबोर्ड आपको मिलने वाला है, तीन हज़ार रुपये में ये आपको मिल जाएगा। तो जिसे भी चाहिए दोस्तों फटाफट से कमेंट करो, अभी हमारे पास स्टॉक अवेलेबल है। और उसके बाद दोस्तों आप लोग करते क्या हो, महीने दो महीने बाद कमेंट करते हो, तब तक स्टॉक दोस्तों अवेलेबल नहीं रहता। जब रहता है तो हम आपको सेंड कर देते हैं, और जब मदरबोर्ड अवेलेबल नहीं रहता तो आपको वेट करना पड़ता है दोस्तों। कुछ टाइम बाद दोस्तों थोड़ा सा टाइम और दे दो हमें, और उसके बाद हम आपको जब भी आपको मदरबोर्ड चाहिए होगा तभी आपको मदरबोर्ड प्रोवाइड करा देंगे। तो थोड़ा सा टाइम लगेगा दोस्तों उसमें, क्योंकि अभी हमारे पास उतना स्टॉक नहीं रहता कि जब भी आप मैसेज करो तब मदरबोर्ड मिल जाए। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।